जय हिंद प्यारे साथियों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपकी अपनी पाठशाला Online Pathshala में, जहां पर आज की इस वीडियो में हम सॉल्व करने वाले हैं Indian Army GD के practice set number वन को। और इसके बाद हम डेली आपके लिए इस तरह के practice set ले लाते रहेंगे, जिसमें कि हम 15 प्रश्न जीके से संबंधित, 15 प्रश्न जो होंगे सामान्य विज्ञान से होंगे और 20 प्रश्न मैथमेटिक्स के सॉल्व करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, किस जगह को भारत के कोयले की राजधानी कहा जाता है? तो भारत के कोयले की राजधानी कहा जाता है धनबाद को। तो ऑप्शन जो ए है वह बिल्कुल सही है। यह एक बुक है जो कि आप सबके पास भी होगी और अब मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग जो हैं अभी Indian Army के रिटर्न की तैयारी कर रहे हैं और बहुत अच्छे से कर रहे हैं। लेकिन इस तैयारी में मैं भी आपके साथ यहाँ पर सहभागी होने के लिए आपको यहाँ पर वीडियोस की हेल्प से यहाँ पर मदद करना चाहूँगा। तो पहला आपके लिए दूसरा प्रश्न है, बस्तर भारत के कौन से राज्य में स्थित है? तो बस्तर जो है वह छत्तीसगढ़ में स्थित है। तो ऑप्शन जो बी है वह बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीएसटी जीएसटी का जो फुल फॉर्म है वह क्या है? तो जीएसटी की फुल फॉर्म होती है वस्तु एवं सेवा कर, यानी कि यहाँ पे ग्रॉस एंड सर्विस टैक्स। तो ऑप्शन जो डी है वह सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है, माराडोना कौन से देश का एक प्रसिद्ध फुटबॉल खिलाड़ी है? तो माराडोना जो इसका पूरा नाम है डिएगो आर्मेंडो माराडोना, यह अर्जेंटीना के जो थे पूर्व फुटबॉल प्लेयर थे, जो कि अभी वर्तमान में अर्जेंटा अर्जेंटीना टीम के जो है प्रबंधक हैं। तो यहाँ पर इसका ऑप्शन हो जाएगा, ऑप्शन जो डी है वह बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला है, मिखाई कालाश्निकोव के मशहूर खोजकर्ता हैं, इन्होंने किस चीज़ की खोज की थी? तो इन्होंने खोज की थी ए के फोर्टी सेवन की। तो यहाँ पर ये ऑप्शन जो है डी सही होगा। आपकी किसी और बुक्स में यहाँ पर ए के फोर्टी सेवन के खोजकर्ता के नाम पर किसी और का नाम लिखा हुआ है, लेकिन हम यहाँ पर ए के फोर्टी सेवन की जो फुल फॉर्म है वो है ऑटोमेटिक कालाश्निकोव, यानी कि और 1947 में इसकी खोज हुई थी, इसलिए इसको ए के फोर्टी सेवन कहते हैं। तो यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं होना है। मिखाई कालाश्निकोव 1947 में ए के फोर्टी सेवन की शुरुआत हुई थी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न है, पृथ्वी में के कारण दिन रात होते हैं। तो आप जानते हैं पृथ्वी का जो घूर्णन होते हैं वह दो प्रकार के घूर्णन करती है। एक करती है अपने अक्ष के चारों तरफ घूर्णन और एक करती है सूर्य के चारों तरफ घूर्णन।
तो अपने अक्ष पर घूर्णन करने के कारण यहाँ पर पृथ्वी में होते हैं दिन रात, क्योंकि एक घूर्णन करने में उसको लगते हैं 24 घंटे, यानी कि एक दिन का समय लगता है, इसलिए दिन रात होते हैं पृथ्वी के अपने अक्ष पर घूर्णन के कारण। अगला प्रश्न है, केवलादेव राष्ट्रीय पार्क राज्य में स्थित है, यानी कि यह जो राष्ट्रीय पार्क है वह किस राज्य में स्थित है? तो केवलादेव राष्ट्रीय पार्क जो है वह राजस्थान में स्थित है। ऑप्शन डी जो है बिल्कुल सही है। तो आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को राष्ट्रीय पार्क से संबंधित जितने भी यहाँ पर राष्ट्रीय पार्क हैं जो इम्पोर्टेंट हैं और राज्यों के साथ उनका क्या रिलेशन है, यानी कि कौन सा, कौन से राज्य में जो है कौन सा राष्ट्रीय पार्क पड़ता है, उसको अच्छे से याद कर लेना है। यहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं। अगला प्रश्न है, निम्न में से किस प्रथम अरब देश में चुनिंदा अनिवासी नागरिकों के लिए स्थायी निवासी बनाने के लिए प्रस्ताव लाया गया? तो जो कतर देश है उस देश में यह प्रावधान हुआ कि जो वहाँ के नागरिक नहीं हैं उनको वहाँ का जो है स्थायी नागरिक बनाया जा सकता है। तो यहाँ पर ये कुछ चुनिंदा लोग ही होंगे। तो कतर में यह प्रावधान लाया गया, तो ऑप्शन जो सी होगा वह बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न है, बीबीसी की फुल फॉर्म क्या है? आप बीबीसी जानते हैं, एक बहुत ही फेमस न्यूज़ जो है कॉरपोरेशन है, जो कि पूरे वर्ल्ड में जो है इस, इसको जो है ब्रॉडकास्ट किया जाता है। तो बीबीसी की फुल फॉर्म है ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन। ऑप्शन जो सी है वह बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर टेन, भारत के थल सेना प्रमुख कौन हैं? तो भारत के जो थल सेना प्रमुख हैं वर्तमान में उनका नाम है मनोज मुकुंद नरवणे, यानी कि एम एम नरवणे भी इनको कहीं लिखा जाता है। इससे पूर्व जो थल सेना प्रमुख थे वे थे जनरल विपिन सिंह, जो कि अब आर्मी चीफ बन गए हैं। इसको भी आपको याद रखना है। तो थल सेना प्रमुख हैं मनोज मुकुंद नरवणे, क्योंकि यह इंडियन आर्मी का एग्जाम है तो इंडियन आर्मी से संबंधित जितने भी क्वेश्चंस आप याद कर सकते हैं करिएगा, क्योंकि यहाँ पर उससे संबंधित क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। लाइक वायुसेना प्रमुख कौन है वर्तमान में, जो है नौसेना प्रमुख कौन है, या फर्स्ट जो जनरल थे थल सेना के वे कौन थे? तो जो फर्स्ट जनरल थे वे थे महाराज राजेंद्र सिंह जी। ये जो 1 अप्रैल 1955 को जो है थल सेना प्रमुख बने थे जनरल महाराज राजेंद्र सिंह जी। तो ऑप्शन जो है यहाँ पर बी सही है। अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 11 की तरफ। टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था? तो टीपू सुल्तान जो है मैसूर का शासक था। तो ऑप्शन जो बी है वह बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है, चंद्रमा के लिए जो भारत ने मिशन भेजा था उसका क्या नाम था? तो उसका नाम था चंद्रयान मिशन, जिसके बारे में आप जानते हैं, बहुत ही ब्रॉडकास्ट हुआ था अलग-अलग चैनल्स पर। तो चंद्रयान जो मिशन था वह था चंद्रमा के लिए भारत का मिशन। अगला प्रश्न है, सन 1913 में भारत की पहली फिल्म किसके द्वारा बनाई गई थी? तो यह फिल्म बनाई गई थी दादा साहब फाल्के के द्वारा और यह पहली फिल्म थी जिसका नाम था राजा हरिश्चंद्र। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 14, टेस्ट क्रिकेट में तिहरा शतक बनाने वाले प्रथम भारतीय खिलाड़ी कौन हैं? तो वे हैं वीरेंद्र सहवाग, जिन्होंने टेस्ट क्रिकेट में पहली बार जो है तिहरा शतक लगाया था, यानी कि 300 रन का आंकड़ा पूरा किया था, वो थे वीरेंद्र सहवाग। अगला प्रश्न है, एशियाई खेलों में हॉकी को शामिल, हॉकी को डॉट डॉट में शामिल किया गया था, तो ये कहाँ पर और कब किया गया था? तो ये टोक्यो में 1958 में एशियन गेम्स में जो है हॉकी को शामिल किया गया था। इसके अलावा बहुत सारे प्रश्न पूछे जा सकते हैं एशियन गेम्स से लेकर के, जैसे कि अभी जो लास्ट जो एशियन गेम है वह कब और कहाँ खेला गया? तो 2018 में जकार्ता इंडोनेशिया में एशियन गेम्स खेले गए थे। इसके साथ साथ जो अगला एशियन गेम्स है वह कहाँ खेला जाएगा? तो वो खेला जाएगा चाइना में और ये खेला जाएगा 10 से 25 सितंबर 2022 को। अभी तक जो है यह तिथि जो है जारी की गई है। 1922 में जो है अगले एशियाई खेल होंगे और वो होंगे चीन में। यहाँ पर सेक्शन ए समाप्त होता है। अब यहाँ पर आता है सामान्य विज्ञान से संबंधित प्रश्न। तो पावर यानी कि शक्ति की माप क्या है, यानी कि शक्ति की जो माप है उसकी जो यूनिट है वह कौन सी होती है? तो पावर को मेज़र किया जाता है वॉट में। किसी भी चीज़ का जो है वहाँ पर पावर है उसको वाट में मेज़र करते हैं। अगला है सोडा वाटर, यानी कि जो आपका कोल्ड ड्रिंक्स होती हैं उनको तैयार करने के लिए कौन सी गैस का प्रयोग किया जाता है? तो आप सब जानते हैं कि जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है वह सोडा वाटर में भरी हुई होती है, कार्बन डाइऑक्साइड। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रदूषण रहित ईंधन गाड़ियों के लिए है? तो यहाँ पर पेट्रोल, डीजल, केरोसिन और सीएनजी हैं। लेकिन हम जानते हैं पेट्रोल, डीजल और केरोसिन जो है वह धुआँ छोड़ते हैं, यानी कि इनसे जो है काफ़ी प्रदूषण होता है। लेकिन सीएनजी एक ऐसा ईंधन का अभी जो है यहाँ पर विकल्प है जो कि क्या है, कम प्रदूषण इससे होता है, यानी कि इससे माना जा सकता है कि यह क्या है, प्रदूषण रहित है। सीएनजी की फुल फॉर्म क्या है ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि what is the full form of CNG. अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है? यानी कि जो आपका केमिकल्स हैं, केमिकल्स की हेल्प से विद्युत किस में बनाई जाती है? तो यहाँ पर जो आंसर है वह है, है सेल। जो सेल या जो बैटरीज होती हैं उसके अंदर होते हैं केमिकल्स, और उन केमिकल में जो क्या किया, किया जाता है वहाँ पर रासायनिक अभिक्रिया कराई जाती हैं और उनसे विद्युत ऊर्जा का निर्माण होता है। इसके अंदर जो है आप जानते हैं जो नॉर्मल बैटरीज होती हैं उनके अंदर होता है H two S O four यानी कि सल्फ्यूरिक एसिड, और समय समय पर उसके अंदर डिस्टिल्ड वाटर डाला जाता है। इसका रीज़न क्या है? डिस्टिल्ड वाटर उसमें डाला जाता है, उसका जो क्या होता है वहाँ पर सांद्रता होती है, वह समय के साथ साथ बढ़ती जाती है, तो उसको सांद्रता को कम करने के लिए, उसके घनत्व को बराबर रखने के लिए वहाँ पर उसमें समय समय पर डिस्टिल्ड वाटर डाला जाता है। अगला प्रश्न है, कपास, जूट, ऊन और रेशम के रूप में किसे जाना जाता है? यानी कि जो कपास होता है, जूट होता है, ऊन या रेशम है, ये क्या है? तो ये सारे के सारे प्रकृति के द्वारा प्राप्त होने वाले फाइबर्स होते हैं। कपास हमको किससे प्राप्त होता है? पौधों से प्राप्त होता है। जूट और ऊन हमको भेड़ से प्राप्त होता है, रेशम हमको रेशम के कीड़े से प्राप्त होता है। तो ये सारे के सारे जो प्राकृतिक चीज़ें होती हैं उनसे प्राप्त होता है, इसलिए इसको कहते हैं प्राकृतिक फाइबर। अगला प्रश्न है, गाजर में निम्न में से कौन सी विटामिन पाई जाती है? तो गाजर में पाई जाती है विटामिन ए। यहाँ पर जो ऑप्शन बी है वह बिल्कुल सही है। आपके लिए एक छोटा सा प्रश्न है, विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? आपको उसे कमेंट बॉक्स में लिखना है। क्वेश्चन नंबर 21 का आंसर लिख के कि विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है। आप मेरे द्वारा पूछे गए प्रश्नों का उत्तर देते रहें क्योंकि यह आपके लिए फ़ायदेमंद है और जब भी आप किसी क्वेश्चन का आंसर देते हैं तो वह आपको हमेशा के लिए याद रहता है। अगला प्रश्न है, सामान्यतया पानी शुद्ध करने के लिए यहाँ पर कौन सी रासायनिक विधि होती है? तो पानी को शुद्ध करने के लिए उसमें क्या किया जाता है? क्लोरीन गैस डाली जाती है, जिसको कहते हैं क्लोरोनिनेशन। तो यहाँ पर ऑप्शन जो ए है वह सही है। क्वेश्चन नंबर 23 है, गतिज ऊर्जा और संभावित ऊर्जा के दो बुनियादी प्रकार कौन-कौन से हैं? तो ये है यांत्रिक ऊर्जा, ऑप्शन सी बिल्कुल सही। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से खेती करने का सही क्रम क्या है? यानी कि हम खेती करते समय सबसे पहले क्या करते हैं, फिर क्या करते हैं? तो सबसे पहले जो है जुताई करनी पड़ती है। इसमें जो है बैलों को लेकर के या ट्रैक्टर की हेल्प से खेतों में जुताई की जाती है, उसमें फिर से फसल को बोया जाता है, उसके बाद उसकी सिंचाई की जाती है, उसमें पानी डाला जाता है, सिंचाई के अलग-अलग माध्यमों से उसमें सिंचाई की जाती है। उसके बाद कुछ समय के बाद उसमें जो खरपतवार होती है, जो छोटी घास होती है, उसको हटाया जाता है और कुछ एक दो महीनों के बाद जो फसल तैयार होती है उसकी कटाई की जाती है। तो ये जो ऑप्शन डी है यह है खेती करने का सही क्रम, तो आपको ऑप्शन डी को टिक करना है। अगला प्रश्न है, एक किलो कैलोरी में कितनी कैलोरी होती है? तो आप जानते हैं किलो जो होता है वह हमेशा 1000 को प्रदर्शित करता है, यानी कि हम कहें कि एक किलोग्राम में कितने ग्राम होते हैं तो 1000 ग्राम होते हैं। वैसे ही एक किलो कैलोरी में कितनी कैलोरी होंगी तो वो होंगी 1000 कैलोरी। तो ऑप्शन जो ए है वह सही है। अगला प्रश्न है, ब्रह्मांड का अध्ययन करने वाले विज्ञान को क्या कहा जाता है? तो ब्रह्मांड का अध्ययन कर, करते हैं खगोल विज्ञान के अंतर्गत।
एस्ट्रोनॉमी के अंतर्गत। तो ऑप्शन जो बी है वह बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 27, जिसके अंतर्गत लिखा गया है इनमें से नवीनीकृत किए जाने वाला संसाधन कौन सा है, यानी कि किस ऊर्जा के संसाधन का उपयोग आप बार-बार कर सकते हैं। तो कोयला, पेट्रोलियम और खनिज पदार्थ जो हैं वे एक ना एक दिन समाप्त हो जाएंगे और इनका दोबारा उपयोग नहीं किया जा सकता है, इसलिए ये हैं अनवीनीकृत स्रोत। लेकिन जो पानी है, पानी का हम बार-बार इस्तेमाल कर सकते हैं ईंधन के रूप में, ईंधन के संसाधन के रूप में। तो ऑप्शन जो सी है वह सही है। अगला प्रश्न है धोने के सोडे का रासायनिक सूत्र क्या है? तो जो धावन सोडा होता है यहाँ पर उसका सूत्र होता है N A two C O three. Option जो सी है वह बिल्कुल सही है। इसी प्रकार से जो आपका बेकिंग सोडा होता है, जो खाने का सोडा होता है, उसका सूत्र होता है N A H C O three. तो यहाँ पर इसको बोलते हैं सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट या सोडियम बाइकार्बोनेट भी इसको कहते हैं। इसी के साथ साथ आपको बहुत सारे और भी याद रखने हैं, जैसे कि जिप्सम याद रखना है, याद रखना है विरंजक चूर्ण का क्या होता है, विरंजक चूर्ण याद रखना है, प्लास्टर ऑफ पेरिस याद रखना है। इसी तरीके से ये जो रासायनिक सूत्र हैं ये आपको याद रखने हैं। अगला है गन मेटल किसकी मिश्र धातु है? तो जो गन मेटल है वह बनती है कॉपर, टिन और जिंक से। तो ऑप्शन जो ए है वह सही है। तो मिश्र धातुओं के अंतर्गत जितनी भी मिश्र धातुएं हैं, जैसे पीतल है, तो इनको भी आपको याद रखना है। पीतल हो गया, कांसा हो गया, ये किससे बनते हैं, ये भी आपको याद रखना है। अगला है क्वेश्चन नंबर थर्टी, मानव मस्तिष्क का कौन सा भाग सूचना को चेतना भंडारण करता है? जो सूचनाएं होती हैं उनका भंडारण करता है, तो वह भाग होता है सेरेब्रम। तो ऑप्शन जो ए है वह बिल्कुल सही है।